और दोस्तों Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज संडे का रात, दोस्तों ये आपको देखकर लग रहा है, ये फोटो देखिए, ऐसा लग रहा है कि जैसे गर्मी का मौसम आ गया, बहुत ज़्यादा हीट वेव चल रहा है और अभी गर्मी का मौसम तो अभी स्टार्ट है। कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं शेयर मार्केट में जो सिक्लिकल होते हैं, यानी ये खास मौसम खास मंथ में ही ज़्यादा एक्टिव होते हैं। स्पेशली होते तो हमेशा हैं, लेकिन एक खास पीरियड में एक्टिव होते हैं। और इस समर वे समर वेव में, समर के टाइम में जब ज़्यादा इंडिया में पूरी गर्मी एकदम सवाब पे रहती है, तो कुछ इलेक्ट्रिकल्स आइटम जो रहते हैं वो बहुत ज़्यादा धूम मचाए रहते हैं और इस फील्ड में काम करने वाली कंपनियों का परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा बढ़ता है, उनके शेयर में बहुत ही तेज़ी देखी जाती है। दोस्तों जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इलेक्ट्रिकल गैजेट्स बनाने वाली कंपनियों के बारे में। जैसे अभी इलेक्ट्रिकल <clears throat> orient electric के मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके आया हूँ। आजकल न्यूज़ आप ओपन करेंगे या कोई भी यूट्यूब चैनल या कोई भी बिजनेस न्यूज़, तो एक खास प्रोडक्ट के बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा में है। वो इनका है कि क्लाउडिंग फैन का, जो कि टेम्परेचर को रिड्यूस करने के लिए जानी जाती है, काफ़ी हाई प्राइस पर भी अवेलेबल है, लेकिन जिस तरह की क्वालिटी ये है और जिस तरह की मार्केट में इसकी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि सबको गर्मी है, गर्मी से बचना ही है, ठीक है, तो ऐसे प्रोडक्ट बनाने वाली कंपनियों के शेयर पर नज़र बनाए कर रख सकता है, जिसमें कुछ कंपनियों को मैं आपको, बहुत सारी कंपनियां हैं, लेकिन जैसे एक HAVELLS मेरी पसंदीदा कंपनियों में से एक, ठीक है, बजाज इलेक्ट्रिकल्स, जितनी भी गर्मी के दिन में बढ़ेगी इनका इस, ये कूलर, फैन, फ्रिज, ये ज़्यादा ही डिमांड बढ़ने लगता है। स्पेशली कूलर वगैरह का तो बहुत ही ज़्यादा डिमांड बढ़ जाता है, एसी का डिमांड बढ़ जाता है दोस्तों, ठीक है। उसी तरह से orient electric है और तीसरा जो है बजाज इलेक्ट्रिकल्स है। इस कप का फैन, इनका कूलर इंडिया का लगभग हर घर में ही मिलता होगा, इनके प्रोडक्ट तो मिलते ही होंगे, लेकिन स्पेशली गर्मी के दिनों में इनकी डिमांड बढ़ जाती है और ऐसे ही इनके शेयर प्राइस में भी इसका असर देखने को मिलता है। तो मैं आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ एक वन बाई वन मैं आपके चार्ट पे, और मैं आपको एडवाइस करूंगा, देखिए मैं आपको एडवाइस कर रहा हूं कि ये orient electric का डे टाइम फ्रेम का चार्ट मैंने लगा कर रखा हुआ है दोस्तों। प्राइस को स्टडी करने के लिए लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस मैंने लगा रखा है। ये जो ग्रीन वाली लाइट है, ये लाइन है, ये 200 डेज की है। येलो वाली लाइन जो है 100 डेज 50 डेज की है, 150, और रेड वाली लाइन जो है 150 डेज की। प्राइस को स्टडी करने के लिए हमने आरएसआई भी लगा के रखा हुआ है। आरएसआई का अभी करंट लेवल देखेंगे तो 50 से ऊपर है, ठीक है। और <clears throat> price देखेंगे तो आपने 200 डेज से डाउन काफ़ी चल रहा था काफ़ी दिनों से, लेकिन अब आप देखेंगे एक खास पॉइंट के पास आकर, ये पॉइंट नोट कीजिएगा एक, ठीक है, ये दो सौ अड़सठ का है, दो इसी के आसपास का है, ये तीन इसी के आसपास क्या है, यानी कि पिछले लास्ट कुछ मंथ से तीन पॉइंट ये अपने लो के पास आकर टच करके वापस जाना तैयारी कर रहा है और एट प्रेजेंट ये प्राइस अपने 100 डेज के ऊपर ही सस्टेन कर रहा है और 150 डेज के टच पॉइंट पर है, यानी कि दो सौ चौहत्तर रुपया के आसपास है। लेकिन 200 डेज से ज़्यादा दूरी पर भी नहीं है, क्योंकि अब जब इसका 200 डेज का जो कि एक साइकोलॉजिकल पॉइंट होता है तेजी या मंदी का, 200 डेज का जो आ रहा है 278 पे आ रहा है। तो at current price Orient Electric का दो सौ चौहत्तर है और 278 के बीच में कोई खास डिफरेंस नहीं है। अगर 278 के पास अगर ये सस्टेन कर रहा है अपने आप को, तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि इसमें एंट्री ले लीजिए। तीन, दो तीन महीने, तीन चार महीने के लिए इसके अंदर अच्छी खासी तेजी देखने को मिलेगी दोस्तों। orient electric की बात हो गई। अब हम बात करते हैं दूसरी कंपनी HAVELLS की। HAVELLS में भी सेम काइंड ऑफ फॉर्मेशन बनता हुआ दिख रहा है। अगेन जो मूविंग डे फ्रेम का चार्ट मैंने लगा के रखा है और मूविंग एवरेज वही है 200 डेज की, 150 डेज की और 100 डेज की। प्राइस जब इसका आरएसआई भी देखेंगे तो ये भी 50 के ऊपर सस्टेन कर रहा है। प्रीवियस कुछ मंथ में इसने बनाया था, जुलाई के मंथ में इसने अपना लो बनाया था 1040 के ऊपर। प्रीवियस लो भी इसने इसी के आसपास सस्टेन किया और एट प्रेजेंट जो है इसका भी सेम वही सिचुएशन है कि 100 डेज के ऊपर प्राइस अपने आप को सस्टेन कर रहा है कि 100 डेज इनका 1205 के ऊपर सस्टेन कर रहा है कि जो कि 100 डेज के मूविंग एवरेजेस के पास है। लेकिन 200 डेज का मूविंग एवरेज भी देखेंगे तो 150 डेज के मूविंग एवरेज ऑलमोस्ट सेम है जो कि बारह सौ पच्चीस रुपया के आसपास में है। एक बार बारह सौ पच्चीस रुपया के ऊपर अगर अपने आप को सस्टेन किया तो फिर इसके अंदर आने वाले दिनों में अच्छी खासी तेजी दिखने को मिल सकती है, considering the summer period in India. ठीक है दोस्तों, तो आप इसके अंदर पोजीशन बनाकर दो तीन महीने के लिए होल्ड कर सकते हैं, अच्छी स्विंग ट्रेडिंग आपको देखने की मिलेगी। और अगर आप चाहें, अगर आपको डर लग रहा है तो इसका लो का, ठीक है, इसके लो का या फिर इसी के लो का जो कि बारह सौ है, ग्यारह सौ पंचानवे रुपया का आप <clears throat> सॉरी ग्यारह सौ पंचानवे रुपया का आप स्टॉप लॉस एसएल लेके, मैं तो बोलूँगा कि एसएल आपका ग्यारह सौ साठ रुपया पचपन रुपया के आसपास होना चाहिए, लेकिन एक ग्यारह सौ पंचानवे रुपया का एसएल लेकर अगर आपको डर लग रहा है तो भी आप एंट्री ले सकते हैं। आने वाले दिनों में अच्छी खासी इसमें तेजी देखने को मिल सकती है, ऐसा अनुमान है। अब हम बात करते हैं दोस्तों बजाज इलेक्ट्रिकल का। ठीक है, बजाज इलेक्ट्रिकल में का भी डे फ्रेम का चार्ट मैं लगा के रखा हूँ यहाँ पर प्राइस को स्टडी करने के लिए, वही लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेजेस भी लगा के रखा हुआ है। और आरएसआई इसका देखेंगे तो आरएसआई कंपेयर टू तीन कंपनियों के आरएसआई इसका थोड़ा 40 का है और इसने प्रीवियस अपना दो बार सेम, सेम लो, सेम लो बनाकर यानी कि डबल बॉटम का बनाकर वापस प्राइस इसके ऊपर सस्टेन किया, लेकिन प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया जाने के बाद एट प्रेजेंट करंट सिचुएशन इसके अंदर थोड़ा सा कि 100 डेज की मूविंग एवरेजेस से नीचे है, 200 डेज के मूविंग एवरेजेस से भी नीचे है और 150 डेज की मूविंग एवरेजेस से भी नीचे है। लेकिन अगर आप मूविंग एवरेजेस का देखेंगे तो एक जगह पर कंसोलिडेशन हो रहा है कि जो उसकी 1130 से लेकर 1140 के बीच में ही 100 डेज़ 150 या 100 डेज़ का मूविंग एवरेजेज है। एक बार अगर इसके प्राइस ऊपर क्लोज हो गया तो सस्टेन करने लगा तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि इसके अंदर इसी का लो लगाकर, जो कि ग्यारह सौ पचपन रुपया का लो आ रहा है, इसी का एसएल लगाकर आप इसके अंदर पोजीशन बना सकते हैं, जो कि आने वाले दिनों में अच्छी खासी तेजी का संकेत दे सकता है। एक बार 1260 के ऊपर निकल गया, जो कि इसका प्रीवियस हाई है, तो उसके बाद तो इसके अंदर खुला आसमान है दोस्तों। फिर भी मैं आपको यही बोलूँगा, इन्वेस्ट करने या ट्रेड करने से पहले आप अपना रिसर्च भी एक बार खुद कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, thank you, शुभ रात्रि।